दोस्तों भारत में जल्द ही आपको दिल्ली और मुंबई के बीच तेज का सबसे बड़ा एक्सप्रेस दे देखने को मिलेगा तेजी से विकास की ओर बढ़ रहे भारत में विकास का एक और बड़ा काम होने जा रहा है या यू कहिए कि कारिय प्रिगती पर है बस कुछ ही समय में आपको नतीजे दीखने लगेंगे इसकी लंबाई तेरा सु पांच किलो मीटर है जिसे बनाने में लगभग नब्बै हजार करोड रुपे की लागत आईगी खुद केंद्रिय मंतली नितिन गटकरी ने इसके बारे में ट्वीट किया है जिसमें एक वीडियो सेर भी किया है इस एक्सप्रेस वे को 2018 में सुरू किया गया था और 9 मार्च 2019 को इसकी आधार सिला रखी गई थी 1000 किलो मीटर से भी अधिक का कॉंट्रेक्ट दिया जा चुका है और काम चालू है दिली से दो सा सेक्षन जैपुर को जोड़ेगा जो जैपुर एक्सप्रेस दिका हिस्सा है और ब्रोद्रा से अंकेलिय सर का सेक्षन एकोनोमी हब भरुच को जोड़ेगा ये दोनों सेक्षन इसी साथ यानि नमंबर 2021 तक सुरू हो जाएंगे जनबरी 2023 तक ये पूरा एक्सप्रेस बेव बन कर त्यार हो जाएगा आपको बता दें कि ये देश का सबसे लंबा एक्सप्रेस बेव बन रहा है जिसकी खासियोत जानकर आप तंग रह जाएगे आईए जानते हैं एक्सप्रेस बेव की खासियोतों के बारे में इस एक्ट्रेस वेके बनने के बाद दिल्ली से मुंबई के बीच की दूरी करीब 130 किलोमीटर कम हो जाएगी दिल्ली से मुंबई जाने में लगने वाला समय 24 घंटे से घटकर 12 घंटे रह जाएगा इससे हर साल करीब 32 करोड लीटर फ्यूल की बचत होगी इसकी वज़े से सालाना करीब 85 करोड किलोमीटर कार्बन डाक्साइड ऑक्सीजन का उत्सरजन घटेगा जो 4 करोड बेड लगाने के बरावर है एक्सप्रेस वे के पास 3 अंडर पास होंगी और 5 ओबर पास इस एक्सप्रेस वे बनाने में 5 लाक टंद से भी अधिक इस्टील लगेगा जो करीब 20 हाबडा ब्रिज के बरावर होगा करीब 50 करोड क्यूई मीटर जमीन को मूब किया जाएगा जो 60 लाक ट्रक ट्रिप्स के जरिये होगा इसमें 35 लाक टंद सेमंट लगेगा जो देश के कुल प्रोडक्शन का करीब एक फिस्टी है इस एक्सप्रेस वे से लगबग 50 लाक बजदूरी के दिन पैदा होंगे जिससे हजारों लोगों को रोजगार मिलेगा काम मत्यजी लाने के लिए एडवांस टेकनोलोजी का इस्तेखल हो रहा है जिसमें ट्रॉन से सर्वे किया जा रहा है यह एक्सप्रेस वे कुल पांच राज़ों से गुजरेगा जिसमें दिल्ली, राजिस्थान, मध्यपर्दिस, गुजराद और महराश सामिल है यह एक्सप्रेस वे जैपुर, किसंगण, अजिमे, कोटा, चित्तोरगण, उदैपुर, भोपाल, उज्जैन, इंदौर, एहम्ताबाद और सूरत जैसे इकोनोमिक हब के लिए भी शांदार कनेक्बिटी मुहिया कराएगा यह एक्सप्रेस वे पांस साल में बन जाएगा जो काफी तेज काम है तो दोस्तों, यह जानकारी आपको पसंदाई होगी आप अपना प्यार और सहोग यूही बनाए रखे धन्यवाद